सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, जिनमें आज के दिन इन स्टॉक में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो इन स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास किसी भी लेवल पे या फिर इस टाइम पे आप फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे tanla platforms के बारे में। सो tanla platforms आज के दिन आपको पता है ट्वेंटी अक्टूबर, तो आज के दिन इसके क्यू टू के नंबर आने वाले थे। तो फाइनली हमें इसके नंबर आते हुए देखने को मिला और इसके जो नंबर है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला, जितनी भी IT company आ रही है जो कि इनकी इन्हीं की कॉम्पिटिटर हैं, जो कि इनसे भी बड़े कंपनी है, उसके नंबर भी अच्छे आ रहे हैं, इनकम अच्छा आ रहा है, लेकिन एक्सपेंस ज़्यादा होने की वजह से ऐसे कंपनी में हमें नेट प्रॉफिट में डिक्लाइन देखने को मिला। साथ साथ इस नंबर को बाजार बिल्कुल भी अच्छा नहीं मान रहा है और उन स्टॉक में उन स्टॉक में ऑलरेडी अच्छे खासे करेक्शन हो चुका है, फिर भी आपको अच्छे खासे करेक्शन दिखाते हुए देखने को मिल रहा है। ये तो हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इन स्टॉक में जो पिछली बार क्यू वन के नंबर दिखाए थे वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। साथ साथ स्टॉक अपने टॉप लेवल से सत्तर परसेंट करेक्शन हो चुका है, अगर आप एग्जैक्टली टॉप से देखोगे तो। तो बहुत सारे नेगेटिव ऑलरेडी पॉइंट है, क्योंकि पिछली बार भी नंबर खराब दिखाया और स्टॉक को टॉप लेवल से ऑलरेडी सेवेंटी परसेंट करेक्शन हो चुका है। और साथ साथ इनके जितने भी कॉम्पिटिटर हैं सबके नंबर इनकम अच्छे होने के बाद भी स्टॉक मतलब कंपनी के एक्सपेंस इतने ज़्यादा हो चुका है जिस वजह से कंपनी के नेट प्रॉफिट में डिक्लाइन देखने को मिला और इस नंबर को बाजार बिल्कुल भी मतलब अप्रिशिएट तो कर रहा है लेकिन नेगेटिव वे में, और स्टॉक में गजब की गिरावट भी आपको देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट इस कंपनी के नंबर तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चले सबसे पहले इस नंबर को हम थोड़ा सा डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। सो हम आ चुके हैं नंबर के ऊपर। तो कंपनी का नाम आप देख पा रहे होंगे tanla platforms लिमिटेड। तो प्रिंट आउट जो है दोस्तों बहुत खराब ही प्रिंट आउट है। जैसे ये दूसरे वेबसाइट पे अपडेट हो जाएगा मैं आपको दोबारा से रिव्यू ज़रूर करा दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं स्क्रीन पे लिख दूंगा ताकि आपको समझने में और देखने में एकदम क्लियरिटी मिल जाए। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं एक बार सीक्वेंस को। तो ये है दोस्तों हमारे इस बार क्वार्टर के सितंबर, ये नेक्स्ट क्वार्टर के, और ये दोस्तों हमारे पिछले साल क्वार्टर के। तो सीक्वेंस जो है वो एकदम ओके ओके है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कंपनी के total net income. So net income आप देख पाएंगे, मैं स्क्रीन पे लिख देता हूँ। इस क्वार्टर की बात करें तो इस क्वार्टर में दोस्तों कंपनी के टोटल नेट इनकम है दोस्तों 86 करोड़। थ्री मंथ पहले थ्री मंथ पहले कंपनी के जो इनकम थे 80 करोड़ और एक साल पहले कंपनी के जो इनकम थे वो 84 करोड़। तो नो डाउट 84 करोड़ के इनकम हो चुका है 86 करोड़, चलो अच्छी बात है। और थ्री मंथ पहले कंपनी के इनकम थे 80 करोड़, तो 80 करोड़ के इनकम हो चुका है 86 करोड़। तो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे कंपनी की जो इनकम है, हाँ नो डाउट थोड़ा सा ग्रोथ देखने को मिला, लेकिन नो डाउट कंपनी की जो इनकम है ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी की इनकम हमें अच्छे ही देखने को मिले। लेकिन हमें गड़बड़ कहाँ पे देखने को मिले, एक्सपेंस पे। एक्सपेंस इतने ज़्यादा होने की वजह से कंपनी इनकम अच्छे दिखाने के बाद भी कंपनी के नंबर को खराब ही माना जा रहा है। उसके पीछे का रीज़न ये है कि कंपनी के इनकम एक्सपेंस इनकम से ज़्यादा कंपनी के एक्सपेंस हमें ज़्यादा इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट इनकम तो अच्छे, हम देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंस कितने हैं। सो टोटल एक्सपेंस है दोस्तों इस साल की बात करें इस क्वार्टर की 72 करोड़।
थ्री मंथ पहले थे कंपनी के टोटल एक्सपेंस 86 करोड़ और पिछले क्वार्टर में थे दोस्तों आप ऐसा बोल सकते हो 76 करोड़। तो नो डाउट 76 करोड़ की एक्सपेंस हो चुका है 72 करोड़। बहुत शानदार हमें एक्सपेंस ज़्यादा ग्रोथ देख मतलब इंक्रीज होते हुए देखने को मिला। साथ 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 अगर बात करें क्वार्टरली बेसिस पे 86 करोड़ की एक्सपेंस हो चुका है 72 करोड़। तो ईयरली क्वार्टरली जिस हिसाब से एक्सपेंस में जो ग्रोथ देखने को मिल रहा है जो कि गलत तो साइन है, लेकिन कंपनी की जो इनकम है उसके ग्राफ हमेशा ऊपर ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन कंपनी इनकम तो दो करोड़ मतलब दो करोड़ ज़्यादा देखने को मिल रहा है क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे, लेकिन कंपनी की जो एक्सपेंस है वो हमें कुछ ज़्यादा ही ऊपर जाते हुए देखने को मिला है, जो कि बिल्कुल मतलब नेट प्रॉफिट के लिए बिल्कुल भी अच्छे साइन नहीं है। ये तो दोस्तों एक्सपेंस। अब चलते हैं हम कंपनी कंपनी के डायरेक्टली नेट प्रॉफिट के ऊपर ही हम चलते हैं। सो आप चाहो तो कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को भी कंसिडर कर सकते हो, तो हम डायरेक्टली कंपनी के नेट प्रॉफिट के ऊपर चलते हैं। सो कंपनी के नेट प्रॉफिट है दोस्तों इस बार की बात करें ग्यारह करोड़, पिछले क्वार्टर की बात करें दस करोड़ और एक साल पहले बात करें दोस्तों तेरह हज़ार छः सौ। तो खुद देख लो तेरह हज़ार छः सौ के नेट प्रॉफिट हो चुका है ग्यारह करोड़ और आप ऐसे बोल दस करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है, दस हज़ार करोड़ की प्रॉफिट हो चुका है दोस्तों ग्यारह हज़ार करोड़। तो नो डाउट अगेन मैं कह रहा हूँ दोस्तों जो कंपनी के नेट प्रॉफिट है तेरह हज़ार छः सौ करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है सिर्फ ग्यारह हज़ार करोड़ और दस हज़ार करोड़ का नेट प्रॉफिट हो चुका है ग्यारह हज़ार करोड़। तो क्वार्टरली बेसिस पे थोड़ा सा हमें माइनर जंप देखने को मिला, लेकिन ईयरली बेसिस पे साल बार साल की अगर ग्रोथ की बात करें तेरह हज़ार छः सौ करोड़ के प्रॉफिट हो चुका है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ ग्यारह हज़ार करोड़, यानी कि जो नंबर है साल बार साल के वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बहुत ही हमें खराब देखने को मिला। उसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी के टोटल एक्सपेंस। सो कंपनी की इनकम आपने देखा होगा कि शानदार देखने को मिला एटी सिक्स, सिक्सटी एट और सिक्सटी सेवन, सॉरी एटी सिक्स अगर बात करें एटी और हमें कितने देखने को मिला एटी, तो नो डाउट कम एटी फोर। ये दोस्तों कंपनी के इनकम थे 84 का हो चुका है 86, 80 का हो चुका है 86। तो नो डाउट कंपनी के जो दोस्तों इनकम था वो तो हमें अच्छे देखने को मिला, लेकिन एक्सपेंस इतनी ज़्यादा होने की वजह से तेरह हज़ार छः सौ के नेट प्रॉफिट जो कि पिछले साल में थे वो हो चुका है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ ग्यारह हज़ार और दस हज़ार के नेट प्रॉफिट ग्यारह हज़ार। तो नो डाउट क्वार्टरली बेसिस तो नंबर ओके ओके हमें देखने को मिला, लेकिन कंपनी के जो ईयरली बेसिस नंबर है नेट प्रॉफिट खास करके वो बहुत ही हमें खराब देखने को मिला। तो इस नंबर को मेरे हिसाब से तो मैं इतना कह चुका नंबर बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, नंबर मेरे हिसाब से तो नंबर खराब ही हमें देखने को मिला है। तो क्या इस गिरावट के चलते, इस रिजल्ट के चलते क्या स्टॉक में कल के दिन गिरावट हो सकता है? सो उस स्टॉक के ऊपर जाने से पहले उस गिरावट होगा या नहीं होगा उसके ऊपर जाने से पहले एक बार हम ईपीएस को भी देख लेते हैं, जो कि एक अर्निंग पर सॉरी नेट प्रॉफिट की हमें रिफ्लेक्ट देखने को मिल जाता है। तो इस बार की बात करें अर्निंग पर शेयर कितने हैं आठ, आठ की ईपीएस पिछली बार कितने थे सात के और एक साल पहले दस के। तो खुद देख पा रहे हो कितनी ज़्यादा डिफरेंस है, दस के ईपीएस हो चुके आठ और सात के हो चुके आठ। आपको क्वार्टरली बेसिस अच्छा लगेगा, लेकिन ईयरली बेसिस को सबसे ज़्यादा प्रिपेयर दिया जाता है, सबसे ज़्यादा इस चीज़ को माना जाता है। एक इन्वेस्टर भी इस चीज़ को देखता है और बाजार भी इस चीज़ को ज़्यादा देखता है, साल ब साल कितने ग्रोथ दिखा रहा है। इनकम अच्छे दिखाने के बाद भी आप देख पाएंगे दस की ईपीएस आठ में कन्वर्ट हो चुका है, जो कि बिल्कुल भी अच्छे साइन नहीं है। सो हम आ चुके हैं स्टॉक की प्राइस के पास। स्टॉक कितने में देखने को मिल रहा है आठ सौ के आसपास। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट वो है दोस्तों ये तेजी, ये तेजी आप देख पा रहे होंगे बीच में स्टॉक ने एक अच्छी खासी तेजी हमें दिखाते हुए देखने को मिला, जो कि नॉर्मल चल रहे थे। फिर ये तेजी पता नहीं किस सोच में ये तेजी हमें देखने को मिला। नंबर तो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। तो क्या कल के दिन गिरावट हो सकता है दोस्तों? मेरे हिसाब से तो स्टॉक में गिरावट होना चाहिए, क्योंकि नंबर उसने बिल्कुल भी अच्छे नहीं दिखाए। इनकम चलो अच्छे है ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे, लेकिन एक्सपेंस इतने टॉप पे होने की वजह से कंपनी के नेट प्रॉफिट तेरह हज़ार छः सौ से डायरेक्टली हमें ऐसा बोल सकते हो कि ग्यारह हज़ार तो और ईपीएस आप देख पाएंगे दस का ईपीएस आठ में कन्वर्ट हो चुका है। तो ये नंबर मुझे तो नहीं लगता इस नंबर को बाजार अप्रिशिएट करेगा। हाँ, अप्रिशिएट जरूर कर सकता है, लेकिन नेगेटिव वे में, यानी कि करेक्शन वे में। तो नो डाउट करेक्शन हो सकता है और अच्छे खासे भी करेक्शन हो सकता है, क्योंकि पिछली बार जो नंबर दिखाए दो दिन में स्टॉक में सर्किट लग गया था और दो दिन में दोस्तों फोर्टी परसेंट गिरावट देखने को मिला। तो नो डाउट स्टॉक में कल के दिन गिरावट हो सकता है, तो आप इस स्टॉक को फोकस में आप जरूर रख सकते हो। साथ साथ सिर्फ ऐसे देखा जाए स्टॉक की अगर बात करें, एक सिक्स मंथ में ऑलरेडी स्टॉक अपने टॉप लेवल से आधा हो चुका है। साथ साथ एक साल की बात करें, एग्जैक्टली मैंने आपको बताया सेवेंटी परसेंट करेक्शन हो चुका है, क्योंकि आप टॉप से देखोगे ना तब आपको सारी चीज़ें क्लियरली समझ में आएगा। सेवेंटी परसेंट करेक्शन हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ लोगों ने इसलिए बाय किया क्योंकि स्टॉक ने मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है। स्टॉक थर्टी रुपीज़ की स्टॉक यहाँ से रैली दिखा है, चालीस रुपये के स्टॉक सीधा इक्कीस सौ। तो आपको पता है जब स्टॉक भागता है तो हर स्टॉक अच्छा लगता है। तो जिन्होंने बाइंग किया अब उनको और टाइम होल्ड करने पड़ेंगे, तभी स्टॉक में आपको कमबैक देखने को मिला। ये जो कमबैक जो उसने नंबर दिखाया क्यू टू के, वो कमबैक के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, नो डाउट गिरावट जरूर हो सकता है। तो कल के दिन स्टॉक को फोकस में जरूर रखना। और जो लोग फ्रेश बाइंग और एवरेज के एवरेज करने के बारे में अभी तक होल्ड कर रहे थे स्टॉक को कि क्यू टू के नंबर देखने के बाद ही वो अपना डिसीजन लेंगे, तो इतना मैं कहना चाहूँगा नंबर देखने के बाद किस नंबर को देखे दोस्तों प्लीज़ ना एवरेज करें ना फ्रेश बाइंग आपको करना चाहिए। देखो पैसे आपके, आप चाहो तो आप कोई भी डिसीजन ले सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से ना एवरेज करना ना फ्रेश बाइंग करना। अगर कोई भी अगर आपको डिसीजन लेना है ना तो नेक्स्ट क्यू टू के नंबर देखना, वो नंबर अगर अच्छा है तब चाहो तो आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। तो कल के दिन स्टॉक का फोकस में जरूर रखना। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो cams. सो cams में आप देख पाएंगे आज के दिन इसमें भी बीच में सडनली हमें एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिला, लेकिन इसके पीछे का कोई क्या रीज़न है मुझे नहीं पता, लेकिन नो डाउट इसमें हमें एक नेगेटिव अपडेट आते हुए देखने को मिला, जो कि शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ज़्यादा नेगेटिव है दोस्तों। आप देख पाएंगे प्रमोटर के पास कितने थे, थर्टी वन परसेंट, फिर सीधा सात परसेंट कम होते हुए देखने को मिला ट्वेंटी थ्री परसेंट, फिर थ्री क्वार्टर यानी कि नौ मंथ तक हमें एक ही रेंज में देखने को मिला। फिर आप देख पाएंगे ट्वेंटी थ्री से सीधा ट्वेंटी के नीचे आ चुके हैं, यानी कि फोर परसेंट स्टेक हमें कंपनी के प्रमोटर दोबारा से सेल करते हुए देखने को मिला। यानी थर्टी वन परसेंट पहले होल्ड करते थे, अब ट्वेंटी के नीचे जा चुका है, जो कि बिल्कुल भी मैं इस चीज़ को तो मैं नेगेटिव ही मानूंगा। F S no doubt F S ने अच्छे खासे इंक्रीज तो किया और डी एस के पास भी अच्छे खासे, लेकिन हमारे फोकस होना चाहिए कंपनी के प्रमोटर के पास, क्योंकि सबसे ज़्यादा डेटा और कंपनी के बारे में सबसे ज़्यादा किसी को पता है तो सिर्फ और सिर्फ प्रमोटर के पास। तो नो डाउट इस बार के नंबर आप बहुत ही आपको फोकस में रखना चाहिए। देन अगर बात करें, आप देख पाएंगे दो साल हुए स्टॉक को बीच में जिन्होंने बाय किया, तो मैं कहते हैं कहना चाहूँगा दोस्तों और हाल ही में आज के दिन आपने देखा होगा H D F C M C और साथ साथ आज के दिन U T I M C, उनके नंबर भी इतने खास नहीं है। ओके ओके तो इसके फोर्थ नवंबर को नंबर है, इसके नंबर मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि इनके जो प्रमोटर लगातार अपना स्टेक को सेल कर रहा है। तो नो डाउट इस बार के नंबर को फोकस में ज़रूर रखना। कोई भी अगर आपको डिसीजन लेना है ना, जो आज के दिन तेजी देखने को मिला तो बाय कर लो, अगेन गलत जाओगे, फिर आप भी टॉप पे अटक सकते हो जिन्होंने यहाँ पे अटका है। तो क्यू टू के नंबर देखना, नंबर अगर अच्छे है तभी चाहो तो आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो C D S L. So C D S L को कल के दिन फोकस में आप जरूर रख सकते हो। एक ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ, क्योंकि बाईस अक्टूबर को इसके नंबर है सैटरडे को, जैसे नंबर आ जाएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन कल के दिन बाजार ओपन है तो इसको फोकस में रखना, क्योंकि एंजल ऑयल लिमिटेड और आनंद राठी इन सब का नंबर अच्छे आते हुए देखने को मिला, जो कि ब्रोकरेज वाली कंपनी है, तो इसके नंबर भी अच्छे आ सकता है। ये तो हमें बाईस अक्टूबर को ही पता चलेगा, तो नो डाउट कल के दिन इसको फोकस में थोड़ा बहुत आप जरूर रख सकते हो। सो वीडियो होते हैं, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।